हेलो स्टूडेंट्स, तो वोकैब के अंतर्गत हम आपको वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन बता रहे हैं, जिसमें हमने पिछली क्लासेस भी दी हैं। आगे के हम और वर्ड्स देखेंगे एग्जाम की दृष्टि से महत्वपूर्ण। तो चलिए शुरू करते हैं। देखिए ये दिया हुआ है बाउंड्री ऑफ एन एरिया, किसी भी क्षेत्र की किनारे चार दीवारी को क्या कहते हैं, ये बता, बताना है आपको क्या कहते हैं। ऑप्शन देखिए, पोर्च, पेरीफेरी, बालकनी, वरांडा क्या कहते हैं। इजी है, पेरीफेरी माने परिधि होता है, किसी भी घर के चारों ओर जो होती है बाउंड्री उसको कहते हैं पेरीफेरी यानी कि परिधि। नेक्स्ट है क्या है, ए वॉर ऑफ रिलीजन्स, जब धर्मों का युद्ध होता है, धर्म युद्ध को क्या कहते हैं, धर्म युद्ध को वन वर्ड क्या होगा, धर्म युद्ध का ये देखिए कहते हैं क्रूसेड। क्रूसेड का मतलब होता है धर्म युद्ध, ठीक है, मुस्लिम भाषा में बोलते हैं इसको जिहाद, ठीक है, हिंदी में कहते हैं धर्म युद्ध। तो ए वॉर ऑफ रिलीजन। चलिए अगला देखेंगे, the government by the nobility, सज्जन लोगों द्वारा जो शासन चलाया जाता है उस शासन को क्या कहते हैं, नोबेल पर्सन के द्वारा जो चलाया जाता है उसको कहते हैं अरिस्टोक्रेसी। बी ऑप्शन है आपका क्या, अरिस्टोक्रेसी। ठीक, ब्यूरोक्रेसी, देखिए ब्यूरोक्रेसी जब गवर्नमेंट ऑफिसर शासन चलाते हैं तो उसको कहते हैं ब्यूरोक्रेसी। हम्म? इंडिया में वैसे तो कहा जाता है कि डेमोक्रेसी है, ठीक है ही है डेमोक्रेसी, लेकिन वास्तविक रूप से ब्यूरोक्रेसी है, मतलब बड़े-बड़े अधिकारी, I S, P C S, ये वास्तविक रूप से सत्ता, सत्ता शासन चलाते हैं, बाबू हैं, ये ऑफिस चलाते हैं, इस तरह से। तो पहली बात तो स्टूडेंट्स ये ब्यूरोक्रेसी भी इंपॉर्टेंट है, और ब्यूरोक्रेसी का मिसस्पेल्ड बहुत आता है, B E B U R E A U C R A C Y, ये स्पेलिंग है ब्यूरोक्रेसी की, थोड़ा प्रैक्टिस कर लीजिएगा। हम्म। ठीक, तो इसका आंसर क्या होगा, the government by the nobility होगा aristocracy. To store and stock, किसी भी चीज़ को इकट्ठा करना, एकत्रित करना, इसके लिए एक वन वर्ड क्या होगा, क्या होगा, देखिए ये है आपका होल्ड। क्या होता है, होर्ड। स्पेलिंग क्या होगी होर्ड की, सी की डी, ये आपका है ऑप्शन ए। व्यापारी मुनाफा अधिक कमाने के चक्कर में चीज़ों को इकट्ठा एकत्रित कर लेते हैं एक जगह, ठीक है, दाम बढ़ेंगे तो उसको ऊंची दाम पे बेचेंगे, तो उसको कहते हैं hoard, H O A R D, ठीक, इकट्ठा करना, एकत्रित करना, संग्रह करना, ठीक। अच्छा, अगला क्या है, study of relations of organism to one another surrounding, क्या होगा इसका, एक तत्व का, एक पदार्थ का उसके चारों ओर का अध्ययन, ठीक, तो वो कहलाता है हमारा क्या, इकोलॉजी। इकोलॉजी, अच्छा समझिए इकोलॉजी किसे कहेंगे। देखिए आप इसको सिंपल भाषा में समझ सकते हैं कि बायोलॉजी, ठीक, बायोलॉजी और अगर आप मिला दें इसको क्या, ज्योग्राफी, ज्योग्राफी, तो उसको होता है इकोलॉजी। जब जीव, कोई जीव जंतु है उसके प्राकृतिक वातावरण का अध्ययन किया जाता है तो उसको कहते हैं इकोलॉजी, ठीक। Body of person appointed to hear evidence and give their verdict in trial, ऐसे लोगों का समूह जो मुकदमों की सुनवाई करता है, ऐसे लोगों का समूह क्या कहलाता है? देखिए ऐसे लोगों का समूह को हम कहते हैं जूरी, है। न्यायाधीशों का समूह होता है ना, जो किसी आ, मामले की हियरिंग करता है, सुनवाई करता है, ट्रायल करता है, इसको कहते हैं जूरी कहते हैं, ठीक। आप इसको कह सकते हैं ग्रुप ऑफ लॉयर्स, ठीक। A person who dishonestly pretends to be somewhat else, एक ऐसा व्यक्ति जो बहाना करता है, नाटक करता है और बहुरूपिया बन जाता है जो वो नहीं है, ठीक। तो क्या होगा इसका, हिंदी में बोलेंगे इसको ढोंगी। क्यों ढोंग कर रहे हो, हुँ? वो बनने का नाटक करना जो वो नहीं है, तो क्या कहेंगे, ढोंगी बोलेंगे इसको, हम्म, ठीक, ढोंगी हो जाएगा हिंदी में बोलेंगे, हम्म। और इंग्लिश में क्या बोलेंगे, इंग्लिश में बोलेंगे इसको इम्पोस्टर, डी ऑप्शन। हम्म, ढोंग करना जो वो नहीं है, नाटक करना, धोखा देना, बेईमानी करना, बहाना बनाना। अच्छा अगला देखिए, वायलेंट, जो तेजी से आता है तूफान, बहुत ही भयानक तूफान आता है, उसको क्या कहते हैं, उसको कहते हैं हम टेम्पेस्ट। इजी है, टेम्पेस्ट तो इजी है, ठीक। चलिए, केयरफुल एंड थ्रू इंक्वायरी, बहुत ध्यान से, पूरी तरह विस्तृत रूप से किसी भी केस की, किसी भी विषय की निरीक्षण करना, उसको कहलाते हैं हम इन्वेस्टिगेशन। ऑप्शन नंबर ए, ये भी इजी है, इन्वेस्टिगेशन। ये अगला है a situation that stops an activity from processing progressing, ऐसी स्थिति जो रोकती है प्रक्रिया होने में, कोई तरक्की होने में, ऐसी स्थिति जो बाधा डालती है, तो उसको कहते हैं बोटल नेक। प्रगति में बाधा, उसको कहेंगे बोटल नेक।
A disease which is spread by direct contact, easy है, कोरोना वायरस आप ले सकते हैं, जो छूने से फैलता है उसको क्या कहते हैं? कॉन्टेजियस। छूत से पहनने फैलने वाला रोग या छूने से छुआ, हाँ, मतलब टच से, टच से पहन, फैलने वाला रोग कॉन्टेजियस। कोरोना वायरस था ना, है ना, ये कॉन्टेजियस छूने से, संपर्क में आने से, किसी के संपर्क में आने से जो बीमारी फैलती है उसको कॉन्टेजियस कहते हैं। अगला है the study of ancient civilization, पुराना प्राचीनतम सभ्यताओं का अध्ययन क्या कहलाता है? प्राचीनतम सभ्य सभ्यताओं का अध्ययन, इसको कहते हैं आर्कियोलॉजी, ऑप्शन नंबर डी। ठीक, डी है आपका आर्कियोलॉजी। ठीक, तो चलिए विद्यार्थियों फटाफट रिवीजन कर देंगे। बाउंड्री ऑफ एन एरिया, इसको कहेंगे पेरीफेरी। वार ऑफ रिलीजन, धर्मों का युद्ध, इसको कहेंगे क्रूसेड, ऑप्शन डी। सज्जन लोगों द्वारा शासन, इसका होगा क्या होगा? अरिस्टोक्रेसी बोलेंगे, ऑप्शन नंबर बी। चीज़ों को इकट्ठा करना, संग्रह करना, इसको बोलेंगे option number C, hoard, H O A R D. Study of relations of organism, किसी तत्व का, उस किसी जीव जंतु का उसके प्राकृतिक वातावरण का अध्ययन, इसको कहेंगे इकोलॉजी, बी ऑप्शन। ऐसे लोगों का समूह जो सुनवाई करता है कोर्ट में, उसको कहेंगे जूरी, डी ऑप्शन। ऐसा व्यक्ति जो किसी बात का ढोंग करता है, नाटक करता है, बहाना करता है, इसको कहेंगे ऑप्शन नंबर डी, इम्पोस्टर। तेज अचानक तूफान को क्या कहेंगे? Tempest, option number D. किसी का निरीक्षण करना, किसी बात का इन्वेस्टिगेशन, ए। एक स्थिति जो जो रोकती है प्रगति में, जो बाधा बाध डालती है, उस स्थिति को कहते हैं बोटल नेक। इसमें जो कांटेक्ट में आने से डिजीज फैलती है उसको कहते हैं कॉन्टेजियस, ऑप्शन ए। और इसका है कि प्राचीन सभ्यताओं का अध्ययन आर्कियोलॉजी, ऑप्शन नंबर डी। तो चलिए स्टूडेंट्स, ये कुछ वर्ड्स थे, वन वर्ड की सीरीज हम जारी रखेंगे ताकि और अच्छे अच्छे वर्ड आपको देते रहें। आप भी अपना समय और मेहनत पढ़ाई को देते रहें और हमारे चैनल पे भी बने रहिए, ठीक, ताकि आप अच्छी चीज़ें सीखा सीख सकें। फिर मिलेंगे, नमस्ते।